हेलो नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel BSc pro classes में। आज की इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे परसेंटेज को लेकर कि काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट आए हैं कि सर जो परसेंटेज है हम 80 प्लस बनाना चाहते हैं। तो आज की इस वीडियो में है अपन डिस्कस करेंगे कि आप अपनी परसेंटेज Bsc2ndyearexam में, जिसकी एग्ज़ाम आपकी अब 15 से 20 दिन में लगने वाली है, तो अब उस एग्ज़ाम में आप 80 प्लस से कैसे परसेंटेज बना सकते हो। तो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स से आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं और उन ट्रिक्स को आप अपना के और अपने आप में सुधार करिए और अपने आप में देखिए क्या जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैं आपको बताऊँगा कि क्या क्वालिटी वो आप में है। अगर वो क्वालिटी अगर आप में है तो आप आराम से 80 प्लस परसेंटेज आप आराम से बना सकते हो। और अगर क्वालिटी नहीं है तो एक बार आप पे टाइम है अब आपके पास में, थोड़ा सुधार करिए उसमें जितना आपसे हो सकता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिस्कस करते हैं कि आपको 80 से ऊपर परसेंटेज बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, सुनो भाई, सबसे पहले बात आती है सिलेबस की। तो सिलेबस में सबसे पहले तो आप सभी को पता है कि इस बार आपको 50% सिलेबस करना है, यानी कि आपको फिजिक्स में कंप्लीट 2 यूनिट तैयार होनी चाहिए आपकी। ठीक है, और कंप्लीट का मतलब ये है कंप्लीट, उसमें से अगर कुछ भी आ जाए ना तो आप उसमें कर दो, ये होनी चाहिए। ठीक है, उसके अलावा मैं बात करता हूँ मैथ की। तो मैथ में भी कम से कम आपकी 3 यूनिट आपकी तैयार होनी चाहिए। मैं 2 की बात नहीं कर रहा, मैं 3 यूनिट की बात कर रहा हूँ। अब आप कहोगे सर आपने तो करवाई नहीं, मैंने नहीं करवाई या करवाई उससे कोई मतलब नहीं है। आपको परसेंटेज यदि 80 प्लस बनानी है ना तो मैथ में आपके 3 यूनिट तैयार होनी चाहिए और इसके साथ साथ में आपके फिजिक्स में 2 यूनिट तैयार होनी चाहिए। और केमिस्ट्री है तो केमिस्ट्री में भी आपकी जो यूनिट है वो भी 3-3 यूनिट तो आपके तैयार होनी चाहिए। इतनी बात क्लियर, ये बात आपकी क्लियर है। अब इसके साथ साथ मैं बात करता हूँ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स की, जिससे आप अपनी परसेंटेज थोड़ी सी इंक्रीज कर सकते हो। भाई पहला काम तो आपका हो गया कि सिलेबस आपको पूरा कवर करना है, पहली बात। और एक बात और बता दूं आपको, कई बच्चे गलत फहमी में रहते हैं कि उन्होंने पढ़ रखा है, ठीक है कर लेंगे कवर, 80% आराम से बन जाएगी। तो एक बार मैं आपको बता दूं कि जब तक आपने ये क्राइटेरिया पूरा नहीं करा जो मैं आपको बता रहा हूं कि आपने ये जो सिलेबस कवर नहीं करा है, तो आपकी परसेंटेज 80 प्लस नहीं बन पाएगी। 80% बनाने के लिए, इसे प्लस बनाने के लिए आपको कुछ छोटी-छोटी जो चीज़ें हैं उन पे भी आपको काम करना पड़ेगा। सपोज करिए पहली चीज़ तो सिलेबस कवर हो गई, सेकंड बात आती है रिवीजन की। रिवीजन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चे क्या है कि ओवर कॉन्फिडेंस से हो जाते हैं और कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, जिसमें क्या होता है कि बच्चे एक बार उससे सिलेबस को कवर कर लेते हैं, उसके बाद में क्या होता है कि वो सोचते हैं कि हाँ मैंने इसको पढ़ रखा है, कर देंगे आराम से एग्जाम में। लेकिन एक बात बताऊं, आपको रुकना नहीं है। एग्ज़ाम टाइम में आपको एक मिनट भी रुकना नहीं है, लगे रहना है आपको। आपको वो आता है दोबारा करिए, वापस रफ में लिख लेकर उसकी प्रैक्टिस करिए। जो आपको कमज़ोर लगता है कि ये हाँ भाई ये मुझे थोड़ा कम आता है, इसको पढ़िए, बार बार पढ़िए, रिविज़न करिए उसका। सेकंड काम है रिवीजन, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो आपने यूनिट पढ़ रखी है ना, बार बार उनका रिवीजन करो, न्यूमेरिकल्स निकालो, सब कुछ करिए आप। सेकंड काम है रिवीजन का। और थर्ड काम ये है कि जैसे मान लीजिए आप अपना जो पढ़ने का टाइम है, शेड्यूल है, उसमें थोड़ा बहुत आप चेंज कर सकते हो। हालांकि मैंने आपको बता रखा है कि आपको किस प्रकार से स्टडी करनी चाहिए। आपको सुबह उठना चाहिए आराम से, चार बजे उठ जाइए, पाँच बजे उठ जाइए, अपना टाइम अपने आप इंक्रीज हो जाएगा। आपके दो से तीन घंटे इंक्रीज हो जाएंगे अगर आप सुबह उठ के स्टडी करते हो तो। तो ये तीन चीज़ें मैंने आपको बताई। उसके अलावा भी, उसके अलावा चौथी चीज़ मैं बात करता हूँ, पढ़ने के साथ साथ में आपको लास्ट ईयर के जो पेपर्स हैं उनको भी थोड़ा सा ढूंढना है और आपको उनसे एक बार देखना है। क्योंकि देखो सिलेबस है 2020 में चेंज हुआ है, मैथ का भी हुआ है, फिजिक्स का भी हुआ है। कुछ टॉपिक्स हैं आपको लास्ट ईयर मिलेंगे लेकिन वो मैंने नहीं करवाए, तो आप कहोगे सर ये टॉपिक नहीं करवा रखे हैं, तो वो टॉपिक है चेंज हो गए हैं। लेकिन फिर भी जिस यूनिट में से जो टॉपिक अपने हैं अभी प्रेजेंट में, उन टॉपिक से क्वेश्चन को देखिए, एक बार एक्सपीरियंस करिए कि क्वेश्चन है वो किस प्रकार से आएगा। इन छोटी छोटी चीज़ों को मिला के ही आप तब जाके आप 80 परसेंट से प्लस पहुंच पाओगे, अन्यथा आप 80 परसेंट से प्लस नहीं पहुंच पाओगे, ये गारंटी है अपनी। तो ये छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको बताई कि आपको एक तो भैया सिलेबस कंप्लीट करना है पहले दो दो यूनिट, पहली बात, अगर 80 प्लस बनानी है तो बता रहा हूँ मैं। उसके अलावा बात करते हैं आपको सेकंड रिवीजन करना है, कंप्लीट रिवीजन करना है आपको, एक एक बार तो आपका पूरा रिवीजन कम से कम होना चाहिए, ठीक है। और अगर दो बार हो तो और भी बढ़िया है। तीसरा ये है कि आपको अपने शेड्यूल में थोड़ा बहुत चेंज करना है। आपका टाइम अगर पहले आठ घंटे का पढ़ने का है तो उसको दस घंटे करो, भाई एग्जाम टाइम आ चुका है, इसी टाइम पे अगर आप नहीं पढ़ोगे तो फिर कब पढ़ोगे। तीसरी चीज़ है कि आपको लास्ट ईयर के पेपर खगोलने हैं, लास्ट ईयर के पेपर ढूंढ ढूंढ के उनसे क्वेश्चंस निकालने हैं, क्वेश्चंस को देखना है, उनकी प्रैक्टिस करनी है। तो ये चार क्राइटेरिया अगर आप पूरा कर लेते हो ढंग से, अगर अगले जो दस से पंद्रह दिन बीस दिन अपने हैं उनमें अगर ये क्राइटेरिया पूरा कर लेते हो तो आपकी परसेंटेज 80 प्लस नहीं, आपकी परसेंटेज 85 90 पहुंचेगी, इसकी गारंटी है। बम्पर ऑफर चल रहा है आपके लिए परसेंटेज बनाने का, क्योंकि इस साल अगर परसेंटेज आपकी बन जाएगी ना, वो बन जाएगी, नहीं तो फिर आपकी थर्ड ईयर में तो बनना पॉसिबल नहीं होगी। अभी जो परसेंटेज बनेगी ना उसकी आधी आपकी थर्ड ईयर में बनेगी। तो आप देख लीजिए, अगर आप इस सिचुएशन में अगर आप परसेंटेज नहीं बना सकते तो फिर किस सिचुएशन में बना सकते हो आप। तो अपने आप को तैयार करिए, जितनी मेहनत हो सकती है ना करो, करो मेहनत, क्योंकि परसेंटेज बनाने का सुनहरा मौका सरकार ने दिया है, या फिर आप कह सकते हो कोरोना ने दिया है।
तो इस वीडियो में आपको पूरा मैंने बता दिया कि आपको 80 परसेंट बनाने के लिए क्या क्या मेहनत करनी पड़ेगी। अपने आप में देखो कि जो मैंने बताया क्या आपने कर रखा है, नहीं कर रखा तो करो, ठीक है। और अगर ये चीज़ें आपने नहीं कर रखी और फिर भी आप 80 प्लस लेके उम्मीद बैठे हो कि मेरी 80 प्लस बन जाएगी, नहीं बनेगी। साफ है, क्लियर है, अपने आप से खुद से झूठ मत बोलो कि मेरी 80 परसेंट नहीं बनेगी। आगे बात समझ में। इसके अलावा जो मैं बात करता हूँ, अगर किसी को 60 से लेकर 80 तक बनानी है तो वो बात करता हूँ, उसके लिए अपन एक अलग से पर्सनल वीडियो बना देंगे। लेकिन मैं बात करता हूँ यहाँ पे परसेंटेज बनाने की, तो बच्चे, एक बच्चे का सवाल आया कि सर परसेंटेज कौन बनाना नहीं चाहता, परसेंटेज हर कोई बनाना चाहता है। मान लीजिए आप पे को कोई व्यक्ति पाँच सौ रुपये दे रहा है और आपको दो हज़ार का नोट दे रहा है, तो आप कौन सा लोगे? ऑब्वियसली आप दो हज़ार का नोट उठाओगे। लेकिन आप एक बार सोचो कि आप वो कैपेबल हो या नहीं हो उसके लिए। आप दो हज़ार का नोट ले रहे हो लेकिन आप कैपेबल हो कि नहीं हो, तो वही बात यहाँ पे है। परसेंटेज सब बनाना चाहते हैं, लेकिन मेहनत के हिसाब से परसेंटेज बनेगी। मेहनत नहीं करोगे तो परसेंटेज आपकी नहीं बनेगी। तो मेरे हिसाब से क्लियर आपको यहाँ पे पूरा एक अच्छा डायरेक्शन मैंने आपको दी, अच्छी एक दिशा मैंने आपको यहाँ पे प्रदान करी है, और उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे कुछ समझ में भी आया होगा और आपने कुछ सीखा भी होगा इससे, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे कि आपकी जो परसेंटेज है 60 से लेकर 80 तक बनाने के लिए आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। तो वीडियो को लाइक करें अगर अच्छी लगी हो तो, और सभी को शेयर भी करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। धन्यवाद।